हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेल्थ जुलाई से लेकर 18 जुलाई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक सुनते आ रहे हैं, पढ़ते आ रहे हैं, उसी साइन के हिसाब से आप इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं knight of wands and shine. तो देखिए दोनों ही बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करते हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कुछ चेंजेस की बात करता है, शिफ्ट, मूवमेंट, स्पीड की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह सकता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये चेंजेस, ये शिफ्ट्स डिफर कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए फिजिकल लेवल पे रह सकता है, जहाँ पे चेंज ऑफ ऑफिस है, चेंज ऑफ प्लेस है, चेंज ऑफ रेजिडेंस है, या फिर हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कोई डिस्कशंस, कोई प्लानिंग चल रही है। और कुछ लोगों के लिए ये शिफ्ट, ये मूवमेंट मेंटल, इमोशनल हो सकता है। किसी एक इमोशनल स्टेट में आप थे या फिर आप लो फील कर रहे थे तो उसमें भी कहीं एक चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। आप काफ़ी एक्साइटेड, काफ़ी एंथुजियास्टिक अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ के लिए या फिर अपने गोल के लिए रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि किसी चीज़ के लिए एक इमीडिएट एक्शन भी लेने की ज़रूरत रहे। तो देखिए मैं यही कहूँगी कि आप ज़रूर इमीडिएट एक्शन लें, लेकिन इन द प्रोसेस आप इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें, क्योंकि स्लाइट डिफरेंस होता है इम्पल्सिव होने में और इमीडिएट एक्शन लेने में। और देखिए इसी वजह से शायद थोड़ी सी रेस्टलेसनेस भी रह सकती है, एंग्शियस एनर्जीज भी रह सकती हैं। तो देखिए जब बहुत सारे चेंजेस या कोई भी चेंज हमारी लाइफ में आ रहा होता है तो एंग्शियस होना थोड़ा सा किसी लेवल पे नॉर्मल होता है, क्योंकि यहाँ पे शाइन का कार्ड है। तो देखिए मुझे दिख रहा है कि पॉजिटिव चेंजेस आपकी लाइफ में आ रहे हैं और बहुत एक हैप्पी, बहुत एक अगेन ब्यूटीफुल एनर्जीज आपकी लाइफ में लेकर आ रहे हैं। एक नई बिगनिंग भी किसी लेवल पे बहुत सारे Capricorns के लिए इस वीक होती हुई दिख रही है। और पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेके आप कंफ्यूज थे, आपको समझ नहीं आ रहा था, तो इस वीक एक क्लैरिटी भी इन जनरल या फिर प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आती हुई दिख रही है। तो ओवरऑल देखिए काफ़ी अच्छा ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट के लिए जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of wands and move. तो देखिए यहाँ पे भी दोनों ही मूवमेंट के कार्ड हैं। इनफैक्ट देखिए यहाँ पे चार में से तीन कार्ड्स मूवमेंट की बात कर रहे हैं। तो बहुत सारे Capricorns के लिए किसी भी लेवल पे एक मूवमेंट, एक शिफ्ट, एक चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है चीज़ें बहुत स्पीड से आगे बढ़ रही हैं, जिस डायरेक्शन में आप चाह रहे हैं उस डायरेक्शन में जा रही हैं, या फिर हो सकता है कि किसी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे या फिर कोई फेज़ आपकी लाइफ में बहुत टाइम से चल रहा था, वो भी कहीं अपने एंड की तरफ इस वीक आपको ऐसा लगेगा कि जाता हुआ दिख रहा है। और हो सकता है कि आप इंटरनेट या फिर you know social media पे बहुत ज़्यादा इस वीक एक्टिव हैं। और मूव का कार्ड भी कहीं यही कहता है कि आप बहुत इनिशिएटिव्स, बहुत एक्शन ले रहे हैं जो भी अपनी लाइफ में अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो चाहे आप, आपका पर्सनल फ्रंट हो। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए एक सिमिलर सी एनर्जीज दिख रही हैं। आप बहुत एक्साइटेड दिख रहे हैं, बहुत एंथुजियास्टिक दिख रहे हैं, हैप्पी एनर्जीज हैं, आप चीज़ों का कंट्रोल लेके आगे बढ़ रहे हैं और कहीं इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक सक्सेस इस वीक रह सकता है। अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, अच्छी चीज़ें आ सकती हैं, अच्छी न्यूज़ आ सकती है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है ड्रम। तो देखिए ये कार्ड भी ड्रीम एंड जर्नी की बात करता है। तो Capricorns एक चीज़ तो पक्की है कि कोई शिफ्ट, कोई मूवमेंट इस वीक आप लोगों की लाइफ में है, वो अगेन देखिए सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए सिंपली ट्रैवल हो सकती है या कुछ लोगों के लिए फिजिकल, मेंटल, इमोशनल लेवल पे ये मूवमेंट हो रही है। एंड ड्रम का कार्ड कहता है कि जो भी आपका ड्रीम है, सपना है किसी भी लाइफ के एरिया से रिलेटेड, और कहीं आपको ऐसा लग रहा है कि भाई ये तो सपना ही है, तो यहाँ पे इस कार्ड का आप लोगों के लिए मैसेज है कि ये सपना नहीं है, ये यूनिवर्स की तरफ से एक मैसेज है या फिर एक गाइडेंस है आपके लिए, और आप इस डायरेक्शन में ज़रूर इनिशिएटिव्स लें, एक्शन लें और कैसे इस चीज़ को आप रियलिटी में कन्वर्ट करें उसके ऊपर फोकस करें। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आपका कोई ड्रीम है उसको आप रियलिटी में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, या यूनिवर्स आपको कह रहा है कि अब टाइम आ गया है कि आप उसको रियलिटी में अपनी लाइफ में लेकर आएँ या फिर मैनिफेस्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कार्ड है लिब्रा, और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं, और जो दिन सिग्निफिकेंट रहेगा वो है फ्राइडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।